नमस्कार आप देख रहे हैं रामकण्यानियोज और मैं आपके साथ परशा पावार मौत ने ऐसा तांडव मचाया कि 13 लोगों की जान चली गई सभी सच धच कर शाथियों में शामिल होने गए थे लेकिन वापस घर नहीं लोट सके मरने वालों में दुला दुहन के रिश्यतारों समेत उले के दोस्त भी शामिल है कुछी घंटों में दो सड़क हादिसे हुए और इन सड़क हादिसों में ये मौते हुई है कुछ लोगों के घायल होने के बारे में भी जानकारी मिल रही है सड़क हादिसे में घायल हुए लोगों की हालत नाचुट बताई जा रहे है जिसके चलते मौत का आगड़ा भी पर सकता है हादसे के बाद चीक बुकार मच गई और शादी के घरों में मात्मी माहूल हो गया और डोली उपने से पहले ही अर्थी सच गई जिसके चलते परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है भीशन सडक हादसे में रविवार तड़के नो युवकों की मौत हो गई वैंसवार युवकों को डंपर ने रौन दिया अकलेरा कस्पे में आज एक साथ आठ शवयात्रा निकली तो लोगों की आखों से आसू छलक उठे सभी जवान मोतों की शवयात्रा देख मौजूद सभी लोगों की आखे नम थी शवों को सारोला ले जाया गया चहाब बड़ी संख्या में शवयात्रा में लोग शामिल हुए इस मोके पर पुलिस के आला अधिकारी विजन प्रतनेदी भी मौजूद रहे जालावार ताजस्तान के जालावार जिले में हुए भीशन सडक हादिसे में अशोक कुमार पुत्र घंशाम बागरी रोहित पुत्र ननकिशोर बागरी हिमराच पुत्र बंचिलाल बागरी सोनू पुत्र भेरुलाल बागरी दिपक पुत्र जैलाल बागरी रविशंकर प पुत्र प्रेमचंद बागरी, रोहित पुत्र जगदिश बागरी निवासी अकलेरा, राहुल पुत्र भेरुलाल बागरी निवासी, सारोला कला, रामकृष्न उर्फ, राजु पुत्र प्रेमचंद निवासी, हर्नावदा शाहजी शामिल है। हादसे में घायल मनीश पुत्र मोहनलाल रिवासी अकलेरा गंवीर हालत में अस्पताल में भरती है सभी वेंट सवार मद्यप्रदेश के माचलपूर से शादी समहारों से अकलेरा लोट रहे थे अकलेरा थाना प्रभारी प्रदीप विश्णोई ने बताया कि अकलेरा के बागरी समाज के लोगशनिवार को अपने रिश्दार के शादी समहारों में मध्यप्रदेश गए थे इसे दुरान बाराज से लोटते समय उनकी वेंट तेच रफ्तार में डंपर की चपेट में आ गई उन्होंने बताया कि हादिसे में नोयूब को की मौत हुई है अकलेरा कस्पे में बागरी समाज के सभी युवाओं की एक साथ शव यात्रा निकली इस रान हर आख नम थी हर कोई घटना को लेकर इस तब्द था व्रतकों में सारे 20 से 22 साल के युवाओं थे जादातर मज़दूरी करते थे घटना के बाद सांसा दुशन सिंग, पुरुविधाय के लाश्मेना, पुलिस अधिक्षक, रिचा तॉमर, एस पी चरंचिलाल, सहित कई अधिकारी वेकस्पे के लोग मौझोद रहे शम्शान में जैसे ही चिताओं को मुखाग नी दी तो हर किसी की आखे नम सी नजर आ रही थी इसी तरहे जैपुर जिले में हुए हादसी के बारे में दूदू थाना पुलिस ने बताया कि जैपुर अच में नैशनल हाईवे पर ट्रक स्टेंड के नजदे के एक बाइक सवार को बचाने के चकर में तेज रफतार का ट्रक में जाकुसी कार में सवार तीन यूवक सवार थे और मोके पर ही तीनों ने दम तोड़ दिया बाइक सवार भी नहीं बच सका उसकी भी मौत हो गई दूदू पुलिस ने बताया कि हादसे में विकास चांड़क निर्मल रांका और अशोक काबरा की मौत हो गई तीनों उदैपुर और चित्तोर के रहने वाले थे और पेशे से कारोबारी थे अलवर में 18 अपरेल को अपने एक दोस्त की शादी में शामिल होने के बाद तीनों एक ही कार में वापस लोट रहे थे हादसे में जिस बाइक सवार की मौत हुई है वह दूदू का ही रहने वाला मुकेश वैशनव है मुकेश ने अस्पताल ले जाने के दुरान दम तोर दिया